Hello everyone, welcome back to Rajni classes. आज की इस वीडियो में हम करेंगे IRON and STEEL INDUSTRIES के बारे में डिस्कस। प्रीवियस वीडियो में हमने manufacturing industries को डिस्कस किया था, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप वीडियो को देख सकते हैं। तो फर्स्टली हम बात करते हैं IRON and STEEL INDUSTRY की, क्यों इनको बेस कहा गया है, ऑल इंडस्ट्रीज का बेसिक पॉइंट कहा गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर की बैकबोन माना जाता है। तो उसका कारण है, वो कारण क्या है कि यहाँ पर कि जितनी भी इंडस्ट्रीज है ऑल कंट्रीज की, जो भी इंडस्ट्रीज हैं स्मॉल, लार्ज एंड मीडियम, वो सभी क्या हैं, किस पे डिपेंडेंट है, IRON and STEEL पर। तो इसीलिए इनको की ऑफ ऑल इंडस्ट्रीज भी कहा जाता है। जब हम इंडिया की बात करते हैं, इंडिया की इकोनॉमिक ग्रोथ में ये एक बेस पॉइंट का वर्क करती हैं, यानी कि उसके जो इकोनॉमिक ग्रोथ प्रोवाइड करवाती हैं IRON and STEEL INDUSTRIES. तो सबसे पहले हम यहाँ पे देखते हैं कि इंडिया में growth and development iron and steel industries की, तो कुछ पॉइंट आते हैं जो हमें शो करते ग्रोथ को कि इंडिया में IRON and STEEL INDUSTRIES की ग्रोथ कैसे हुई, तो वो पॉइंट हम देख लेते हैं। अगर फर्स्ट पॉइंट हम इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट की जब भी बात करते हैं तो वो इंडस्ट्री तो सिचुएट की गई थी 1875 में, बट ऐसा नहीं है कि वहां से पहले कोई आयरन को प्रोड्यूस ही नहीं करता था। फर्स्टली अगर हम एंशिएंट टाइम की बात करते हैं तो उस टाइम पीरियड में भी क्या है, बहुत से एग्जाम्पल ऐसे मिलते हैं, ऐसी जो चीज़ें भी बनाई जा चुकी थी जो आयरन से बनी हुई थी, यानी कि दिखाई देती हैं, सबको लगता था कि आयरन को प्रोड्यूस करता था इंडिया। जैसे हम एग्जाम्पल ले सकते हैं यहाँ पे जो कुतुब मीनार इन दिल्ली में है, वहाँ पे एक आयरन पिलर है, तो वो एंशिएंट टाइम पीरियड से ही था, तो आयरन को प्रोड्यूस तो करने लग गया था। लेकिन अगर मॉडर्नाइज करने की बात अगर हम करें, इंडस्ट्रीज को जो मॉडर्नाइज किया गया वो कब किया गया था, वो फर्स्ट पॉइंट था 1875 में। तो जो कंपनी लगाई गई थी यानी कि आयरन को प्रोड्यूस करने के लिए, वो थी बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी। ये कहाँ पे लगाई गई थी? वेस्ट बंगाल में, वेस्ट सॉरी वेस्ट बंगाल में, एट कुल्टी, यानी कि जो स्पेशलाइज किया गया कि जगह कौन सी थी, कुल्टी वेस्ट बंगाल में, जो सबसे पहले इंडस्ट्री लगाई गई आयरन को प्रोड्यूस करने के लिए वो थी बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी। इस पे हम ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की बात करें तो इसमें हमारा सेकंड पॉइंट आता है जो डेवलपमेंट को शो करता है इन 1907 में, जहाँ पे इंडस्ट्री लगाई गई थी TISCO, Tata iron and steel company. TISCO Jamshedpur Jharkhand में लगाई गई थी।
बट स्टार्टिंग में जिसका नाम था वो था साकची। साकची में ये सिचुएट की गई थी। बाद में इसका नाम रीनेम कर दिया, यानी कि बदल दिया गया, साकची से इसका नाम कर दिया गया जमशेदपुर। यहाँ पे हम ये देखते हैं कि जो फर्स्टली स्टार्टिंग हमने की थी कि यहाँ पर जो देख रहे थे कि बंगाल आयरन वर्क्स कंपनी, तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ क्या बात हो रही थी कि आयरन की प्रोडक्शन कर रहा था। बट 1907 में जो रियल बिगनिंग थी वो किसकी थी, iron and steel की। तो यहाँ पे हम बता सकते हैं कि 1907 में स्टील का प्रोडक्शन करने लगा था Tata iron and steel company के द्वारा। थर्ड पॉइंट हम देखते हैं यहाँ पे IISCO जो आई थी 1919 में कंपनी आई थी IISCO, the Indian iron steel company, the Indian iron steel company. तो ये जो सिचुएट की गई थी ये बर्नपुर में थी, बर्नपुर इन वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल में लगाई गई थी बर्नपुर में इसको the iron, the Indian iron steel company, जो कि अगर हम देखें तो स्टार्टिंग तो यहीं पे हुई थी, इसको स्टार्ट किया गया था यानी कि लगा दिया गया था, बट इसको जो तीन अलग अलग इंडस्ट्रीज थी उनको कंबाइन करके बनाई गई थी ये, उसके बारे में हम आगे डिस्कस करने वाले हैं। तो और फोर्थ पॉइंट यहाँ पे हम देखते हैं जो 1923 में कंपनी लगाई गई थी iron and steel industries में ही, तो उसका नाम था MISCO, Mysore iron and steel company. जो ये लगाई गई थी वो थी भद्रावती में, भद्रावती जो रिवर थी उसके बैंक पर लगाई गई थी इन कर्नाटका, भद्रावती में मिस्को लगाई गई थी 1923 में। बट हम इसको जो इसमें चेंजेस आ गए थे कुछ, इन 1962 में मिस्को से इसको कन्वर्ट कर दिया गया, यानी कि ये स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आ गई, जो कंट्रोल था इस पे वो स्टेट गवर्नमेंट का हो गया और इसको नाम दे दिया गया VISL, Visvesvaraya iron and steel limited. जो नाम दिया गया था वो एक ग्रेट इंजीनियर विश्वेश्वरैया के नाम पर ही दिया गया था। तो यहाँ पे हमने डिस्कस किया ग्रोथ एंड डेवलपमेंट की, जो भी iron and steel industries थी इंडिया में वो कैसे डेवलपमेंट हुआ उनमें। कुछ पॉइंट और आते हैं कि वो डेवलपमेंट को आगे शो करते हैं, वो देख लेते हैं हम। iron and steel industries के डेवलपमेंट में अगर हम फिफ्थ पॉइंट देखते हैं तो वो आता है जो फाइव ईयर प्लान थे जो कि स्टार्ट किए गए थे इंडिया में, जवाहरलाल नेहरू ने जो स्टार्ट किए थे, उनमें जो फर्स्ट फाइव ईयर प्लान था उसमें क्या था कि सिचुएटेड करने के लिए जो प्रोग्राम्स बनाए गए थे कि iron and steel industries के डेवलपमेंट के बारे में कि कोई भी प्रोजेक्ट तैयार किया जाएगा, बट ऐसा कुछ भी नहीं था कि फर्स्ट फाइव ईयर प्लान में कोई भी प्रोजेक्ट तैयार नहीं किया गया। जो काम हुआ था स्टील एंड इंडस्ट्रीज के लिए वो था सेकंड जो फिफ्थ ईयर प्लान था उसमें। तो यहाँ पे क्या किया गया था इस प्लान में जो थ्री स्टील प्रोजेक्ट लगाए गए थे, जो फर्स्ट था उनमें था वो in Bhadravati, second in Rourkela and third in Durgapur. ये तीन प्रोजेक्ट लगाए गए थे। इनके बाद में जो फोर्थ प्रोजेक्ट था बोकारो स्टील प्लांट। तो यहाँ पे ये जो डेवलपमेंट की हम बात कर रहे थे, हमने पॉइंट देखे थे, तो फिफ्थ पॉइंट में यहाँ पे फाइव ईयर प्लान में जो कि डेवलपमेंट को शो कर रहे हैं iron and steel industries के। And the sixth point is, अगर हम 2016 के डेटा की अगर हम बात करते हैं तो जो इंडिया में क्रूड स्टील प्रोडक्शन थी, स्टील प्रोडक्शन की अगर हम बात करते हैं तो वो थी 95.6 मिलियन टन। यहाँ पे हम बात करें क्रूड स्टील प्रोडक्शन की कि जो 2016 में कितनी हो गई थी, 95.6 मिलियन टन। इसी डेटा को देखते हुए जो इंडिया की रैंक थी, यानी कि वर्ल्ड में क्रूड स्टील प्रोडक्शन में इंडिया की रैंक थी वो कितनी थी, थर्ड रैंक इन वर्ल्ड। इसी में अगर हम 2016 के डेटा की अगर हम बात करते हैं तो पर कैपिटा जो कंजप्शन थी इंडिया में वो थी 63 kilogram per annum. Per capita consumption थी 63 किलोग्राम पर एनम, जो कि वर्ल्ड में कितनी है, 208 किलोग्राम पर एनम। तो ये कुछ पॉइंट थे जो इंडिया में ग्रोथ एंड डेवलपमेंट या कैसे हम इंडिया में iron and steel industries develop कर रही हैं, कितना इनका वर्क प्रोडक्शन हो रहा है, वो हमने डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं process of manufacture of steel, कि स्टील की प्रोडक्शन यानी कि जो प्रोसेस होती है स्टील को बनाने की वो कौन-कौन सी होती है। तो जब भी स्टील को बनाया जाता है तो उसमें जो इम्पोर्टेंट थ्री इंग्रेडिएंट्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं वो देख लेते हैं हम। तीन इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स हैं वो हैं, तो फर्स्ट उसमें आता है iron ore, second is coking coal and third is limestone. जो इनको रेशियो होता है यानी कि एक परफेक्ट रेशियो में भी इनको डिवाइड किया जाता है स्टील को बनाने के लिए, तो वो रेशियो क्या होता है, four ratio two ratio one. तो यहाँ पे हम कैसे समझ सकते हैं इसको कि अगर स्टील को बनाना है तो आयरन उसमें कितना होगा, 4 टन, ऐसे ही कोकिंग कोल की कितनी नीड होगी? 2 टन की। और लाइमस्टोन की ज़रूरत कितनी होती है? ओनली ऑन 1 टन। तो ये रेशियो होता है कि किसी भी इंडस्ट्रीज़ में अगर स्टील की प्रोडक्शन होती है तो उसमें तीन मोस्ट इंपॉर्टेंट इंग्रेडिएंट्स होते हैं, आयरन और कोकिंग कोल एंड लाइमस्टोन, और वही सेम इनके जो रेशियो को डिवाइड किया गया है कि स्टील को बनाने के लिए। फिर इसके बाद जो प्रोसेस होती है कि स्टील बन जाता है लेकिन उसमें जो कुछ हार्डनेस देनी होती है तो उसके लिए मैग्नीज की कुछ मात्रा उसमें इस्तेमाल की जाती है। तो ये प्रोसेसिंग होती है इंडस्ट्रीज़ में स्टील को बनाने के लिए। और हम इसमें जो डायग्राम से इसको और अच्छे से समझ सकते हैं वो हम देख लेते हैं।
स्टील को मैन्युफैक्चर किया जाता है तो उस प्रोसेस में जो फर्स्ट स्टेप होता है वो होता है रॉ मटेरियल को प्लांट तक ट्रांसपोर्ट करना। आफ्टर that जब रॉ मटेरियल प्लांट में आ जाता है तो कोक को ईंधन के रूप में इस्तेमाल करके आयरन ओर को मेल्ट किया जाता है। थर्ड स्टेप में लाइमस्टोन जो कि एक सहायक खनिज होता है को आयरन ओर में ऐड किया जाता है, जिससे पिग आयरन जो कि एक मेल्टेड आयरन होता है वो प्रिपेयर होता है और उसको मोल्ड्स यानी कि जो सांचे होते हैं उनमें डाला जाता है। फोर्थ स्टेप में स्टील मेकिंग का वर्क होता है, जिसमें पिग आयरन को दोबारा से मेल्ट किया जाता है और मैग्नीज, निकल, क्रोमियम को ऐड करके ऑक्सीडाइज प्रोसेस द्वारा इम्प्योरिटीज़ को दूर किया जाता है। एंड लास्ट स्टेप में मेटल को शेप दी जाती है, जिसमें रोलिंग, प्रेसिंग, कास्टिंग यानी ढलाई एंड फॉर्गिंग यानी गढ़ाई की जाती है। ओके, तो ये हमने की स्टील मैट जो मेटल बनाई जाती है उसको बनाने की जो प्रोसेस थी उसके बारे में डिस्कशन। Integrated Steel प्लांट्स, इस पोर्शन में हम इंडिया के मोस्ट इम्पोर्टेंट स्टील प्लांट्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसका ये हमने वीडियो में पहले भी डिस्कशन किया था। तो फर्स्ट है इसमें Tata Iron and Steel Company TISCO, ये इंडिया की oldest iron and steel centre है और एक प्राइवेट सेक्टर भी है, जिसमें हमने पहले डिस्कस किया था कि जमशेदजी टाटा ने साकची सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंड में 1907 में TISCO कंपनी लगाई थी। बाद में साकची का नाम बदलकर जमशेदपुर रखा गया था, वो भी जमशेदजी टाटा के नाम पर ही रखा गया था। जो प्रोडक्शन स्टार्ट की गई इसमें वो टू टाइम पीरियड पे की गई थी। जो फर्स्ट थी यानी कि जिसमें पिग आयरन के प्रोडक्शन को स्टार्ट किया गया वो था 1911 में। 1921 में स्टील का प्रोडक्शन स्टार्ट किया गया था। यानी कि हम यहाँ पे दोनों पॉइंट से क्या समझते हैं कि 1911 में तो पिग आयरन को सिर्फ और सिर्फ आयरन को ही प्रोड्यूस करता था ये TISCO, बट 1921 से इसमें स्टील का प्रोडक्शन भी स्टार्ट हो गया था। इससे आगे जो भी TISCO की जो ज्योग्राफिकल फैसिलिटीज़ हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। तो ज्योग्राफिकल फैसिलिटीज़ में जो सबसे पहला पॉइंट आता है वो आता है रॉ मटेरियल अवेलेबिलिटी का, कि किसी भी प्रोडक्ट को बनाने के लिए जो रॉ मटेरियल की नीड होती है वो वहाँ पे किस, जो अवेलेबिलिटी है वो किस तरह हो रही है। तो उसके बारे में सबसे पहले हम देखते हैं आयरन ओर। आयरन ओर जो अवेलेबल होता है वो टू माइंस से होता है। फर्स्ट है जिसमें नावमुंदी माइंस एंड सेकंड है बादाम पहाड़ माइंस, जो कि दोनों कहाँ पे हैं, सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंड में ही है।
थर्ड जो माइन आती है इसमें वो गुरु महिषनी माइन है, जो कि मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा में है। जो डिस्टेंस देखते हैं, यानी कि, अ, जो इन माइंस से TISCO प्लांट तक की जो दूरी है वो है 75 टू 100 किलोमीटर। नेक्स्ट आता है कोल। कोल भी एक रॉ मटेरियल है जिसकी ज़रूरत आयरन और, और स्टील बनाने में होती है। कि वो कैसे अवेलेबल होता है वो हम डिस्कस कर रहे हैं। तो उसके लिए जो Jharia mines and West Bokaro mines हैं, यहाँ भी अभी दो माइंस की हम बात कर रहे हैं। तो जो झरिया माइंस हैं वो largest coal field of India है, यानी कि इंडिया की सबसे बड़ी जो, अ, रिजर्व्स हैं हम कह सकते हैं कोल का, तो वो कौन सी हैं, झरिया माइंस हैं। ये दोनों ही झारखंड में हैं। और इसके जो देखते हैं हम डिस्टेंस देखते हैं TISCO से इन माइंस का, वो है 160 kilometre to 316 kilometre. Next इसमें आता है manganese, and manganese comes from Joda mines, जो कि कहाँ पे है, कोंझार डिस्ट्रिक्ट ऑफ ओडिशा है। यानी कि जो मैग्नीज की अवेलेबिलिटी है वो कहाँ से होती है, जोधा माइंस से होती है। जो डिस्टेंस है TISCO प्लांट से और जोधा माइंस का वो कितना है, ओनली ऑन 50 किलोमीटर। तो ये हमने डिस्कस किया रॉ मटेरियल के अवेलेबिलिटी को। सेकंड पॉइंट हम देखते हैं पोर्ट फैसिलिटी अवेलेबिलिटी, यानी कि को-, जो भी प्रोडक्ट बनाया जाएगा आयरन और स्टील से, अब उसको बाजार तक जो पहुंचाया जाएगा उसके लिए किसकी ज़रूरत होती है, पोर्ट की। तो पोर्ट फैसिलिटीज़ की जो अवेलेबिलिटी थी वो कोलकाता प्रोवाइड करवा रहा है, किसको, जमशेदपुर में जो TISCO कंपनी लगी हुई है उसको, क्योंकि जो, अ, कोलकाता, अ, की जो दूरी है TISCO से वो है 240 किलोमीटर्स ओनली। थर्ड पॉइंट में इसमें आता है वाटर अवेलेबिलिटी। किसी भी स्टील प्लांट की कूलिंग प्रोसेस के लिए वाटर की अवेलेबिलिटी ज़रूरी होती है। तो जो वाटर अवेलेबिलिटी प्रोवाइड करवाती है TISCO को वो है सुबर्ण रेखा रिवर, जो कि झारखंड में ही है। And the fourth point is transport availability. किसी भी प्लांट में एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करने के लिए ट्रांसपोर्ट फैसिलिटी की ज़रूरत होती है, और Jamshedpur is well connected with Kolkata, Mumbai and Chennai by railway and road network. Fifth and last point है ले-, जो लेबर फैसिलिटी होती है कि किसी भी प्लांट के लिए लेबर की फैसिलिटी भी होनी चाहिए। अब काम कौन करेगा, लेबर करेगी। तो TISCO को लेबर जो मिलती है वो बिहार और उड़ीसा प्रोवाइड करवाता है। और जो छोटा नागपुर प्लेट्यू है उसके जो ट्राइब्स एरियाज हैं, जो ट्राइबल एरियाज हैं, वो भी लेबर सप्लाई करवाते हैं। इससे वहाँ पे जो चीप रेट में लेबर अवेलेबल हो जाती है, जो कि वर्क अच्छे से करती है। तो ये कुछ कारण भी हम कह सकते हैं कि जमशेदपुर में ही TISCO को लगाने के कारण हो सकते हैं ये, और जो वहाँ पे ज्योग्राफिकल फैसिलिटीज़ हैं जो अवेलेबल हो रही हैं TISCO को, उनके बारे में हमने डिस्कस कर लिया है।
आगे हम डिस्कस करते हैं Indian iron and steel company IISCO, जिसके बारे में हमने वीडियो में पहले भी डिस्कस किया था कि ये जो तीन प्लांट्स थे कुल्टी, बर्नपुर एंड हीरापुर, उन तीनों को मर्ज करके बनाई गई थी, यानी कि उन तीनों प्लांट्स को मर्ज कर दिया गया और नाम क्या दिया गया, Indian iron and steel company. और इस प्लांट को फोर्टीन्थ जुलाई 1972 में गवर्नमेंट कंट्रोल के अंडर कर दिया गया। नेक्स्ट इसमें आती है कि जो ज्योग्राफिकल फैसिलिटीज़ है वो क्या क्या हैं। तो फर्स्ट इसमें आती है आयरन ओर। आयरन ओर जो अवेलेबल होता है इस प्लांट को वो होता है गुना माइंस से, जो कि कहाँ है, सिंहभूम डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारखंड में है। और जो डिस्टेंस है यानी कि जो माइंस गुना माइंस हैं उनसे और इसको प्लांट की जो डिस्टेंस है वो है 285 किलोमीटर। सेकेंड रॉ मटेरियल आता है इसमें कोल। कोल कहाँ से मिलता है, झरिया माइंस जो झारखंड में है वहाँ से, और जो डिस्टेंस है वो है 137 किलोमीटर। लेकिन अब यहाँ पे पावर का यूज ज़्यादा कर रहे हैं तो जो पावर सप्लाई होती है वो दामोदर वैली कॉरपोरेशन से होती है। थर्ड पॉइंट इसमें आता है यानी कि थर्ड रॉ मटेरियल क्या है, डोलोमाइट एंड लाइमस्टोन, जो कि कहाँ से मिलते हैं, सुंदरगढ़ डिस्ट्रिक्ट ऑफ झारख सॉरी ओडिशा से, और जो डिस्टेंस है वो है 327 किलोमीटर। फोर्थ पॉइंट इसमें आता है कि rail and road link connected it to the Kolkata and Kolkata और IISCO के बीच की जो दूरी है वो है ओनली 200 किलोमीटर। नेक्स्ट हम डिस्कस करते हैं Visvesvaraya iron and steel limited. 1923 में भद्रावती नदी के किनारे पर शिमोगा डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में मिस्को Mysore iron and steel company लगाई गई थी, जिसको 1962 में स्टेट गवर्नमेंट के अंडर कर दिया गया और उसका नाम यानी कि मिस्को से बदलकर क्या कर दिया गया, Visvesvaraya iron and steel limited जो नाम रखा गया, यानी कि इस प्लांट का Visvesvaraya iron and steel limited नाम रखा गया, वो रखा गया था एक ग्रेट इंजीनियर विश्वेश्वरैया के नाम पर। सेकंड पॉइंट इसमें आता है आयरन ओर अवेलेबिलिटी, यानी कि जो आयरन ओर है इस प्लांट को वो कहाँ से मिलता है, वो मिलता है केमनगुंदी माइंस से, जो कि चिकमंगलुरु डिस्ट्रिक्ट ऑफ कर्नाटका में है। और जो डिस्टेंस है यानी कि विश्वेश्वरैया आयरन और स्टील जो कंपनी है उससे और माइंस का उनका डिस्टेंस है ओनली ऑन 40 किलोमीटर्स। 1923 में जब ये प्लांट लगाया गया था तो जो स्मेल्टिंग के लिए यूज़ करते थे वो चारकोल का यूज़ करते थे, जो कि फॉरेस्ट वुड से ऑब्टेन किया जाता था, क्योंकि कोल अवेलेबल नहीं था उस टाइम पे। बट प्रेजेंट टाइम में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर का यूज़ किया जाता है, जो कि श्रावती पावर प्रोजेक्ट से मिलता है। नेक्स्ट इसमें आता है लाइमस्टोन, जो कि मिलता है भुंडीगुड़ा माइंस से, और जो डिस्टेंस है भुंडीगुड़ा माइंस से और प्लांट के बीच में वो है 25 kilometre. Fifth and last point पे आता है मैग्नीज। तो मैग्नीज अवेलेबल होता है चित्रदुर्गा से, और जो डिस्टेंस है चित्रदुर्गा से प्लांट के बीच में वो है only 45 to 50 kilometre. Okay guys, ये हमने कंप्लीट कर लिया iron and steel industries को। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।